अर्ध उष्ट्रासन उष्ट्र शब्द का आर्थ है उूट सावधानी, हरनिया, उदर संबंधी व्याधियों, आर्थराइटिस तथा चक्कराने पर इस आसन को न करें विश्राम अवस्था से शुरू करें कमर सीधी और पैरों को आगे की ओर मिलाकर बैठ जाएं हथेलियों को जमीन पर रखें और उंगलियों को सामने की ओर रखें यहाद दंडासन है दाएं पैर को घुटने से मोड़ते हुए पंजे को दाएं नितंब के नीचे दबाकर बैठ जाएं इसी प्रकार बाएं पैर को भी मोड़ते हुए बाएं नितंब के नीचे रखें हाथों को घुटनों पर रखें घुटनों पर खड़े हो जाएं हाथों को नितंबों पर रखें उंगलियां नीचे की ओर हुँ कोहनियों को समाना अंतर रखें श्वास लें, सिर को पीछे जुकाएं तथा गर्दन में खिचाफ महसूस करें। श्वास छोड़ें और कटी भाग से यथा संभव पीछे की ओर जुकें। जांगों को सीधा रखें। इस स्थिती में तीन से पाच श्वासों तक शालेरिक जागरूपता के साथ बने रहें। श्वास लेते हुए खुटनों पर खड़े हो जाएं। श्वास छोड़ते हुए वजरासन में वापस आएं। प्रारमभिक स्थिती में लोटते समय दाई ओर जुकते हुए बाएं पैर को निकालें और उसे सीधा करें। इसी प्रकार अपना दाया पैर सीधा करते हुए सामाने स्थिती में लोटाएं। विश्राम करें।